Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 5th of May 2021. तो गाइज आज है तारीख 5 मई 2021 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है जाम्बिया को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग उसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे यह है आज का पहला आर्टिकल। इसके अंदर बताया गया कि जो भी आईपीएल चल रहे थे अभी, उन आईपीएल्स को पोस्टपोन कर दिया गया है। क्यों? इस कोविड नाइन्टीन की वजह से दो खिलाड़ियों को कोविड पॉजिटिव पाया गया, that is why in IPLs को पोस्टपोन कर दिया गया है। ये स्टेटमेंट दिया गया बीसीसीआई के द्वारा, यानी कि board of control for cricket and India के द्वारा। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पाओगे वो दो खिलाड़ी कौन से हैं। एक है रिद्धिमान साहा जो कि सनराइजर्स हैदराबाद से बिलोंग करते हैं, दूसरे अमित मिश्रा जो दिल्ली कैपिटल टीम से बिलोंग करते हैं। दोनों यहाँ पर कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए और इसी वजह से आईपीएल को पोस्टपोन कर दिया गया है ताकि ये जो कोविड ये कोविड है ये इन प्लेयर्स के बीच में ना फैले। ओके, नाउ उसके बाद आप देख पा रहे होंगे ये है आज का सेकेंड आर्टिकल। इसके अंदर बताया गया, देखो बहुत सारी फॉरेन हेल्प आ रही है हमारे पास इस समय जब हमारे यहाँ कोविड नाइन्टीन को लेकर काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है, बहुत सारे लोगों की जान जा रही है, लगभग साढ़े तीन लाख से ज़्यादा केसेस निकल कर आ रहे हैं डेली बेसिस पर। तो बहुत सारी कंट्रीज़ हम लोगों की हेल्प प्रोवाइड करवा रही हैं। नाउ आप यहाँ पर देख पाओगे लगभग 40 लाख आइटम प्रोवाइड करवाए गए हैं बहुत सारी कंट्रीज़ के द्वारा, जैसे कि मेडिसिन्स हो गई, ऑक्सीजन सिलेंडर, मास्क या फिर ऑक्सीजन कंसनट्रेटर्स, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई गई हैं बहुत सारी कंट्रीज़ के द्वारा। नाउ अब जो ये सामान जो आया है इन सब सामान को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है लगभग 38 इंस्टीट्यूशंस, मतलब कि 38 इंस्टीट्यूशंस और हॉस्पिटल्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है।
और ये जो अड़तीस इंस्टीट्यूशंस हैं ये आपको इकतीस स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज़ के अंदर देखने को मिल जाएंगे। सर कहोगे ये क्या बोल दिया, पहले भी ऐसे मैंने यहाँ पर एक ये जो स्टेटमेंट है इस तरीके का आया था, पहले भी मैंने इस चीज़ को बोला था, इस चीज़ को ज़्यादा एलाबोरेट नहीं किया था। नीचे बहुत सारे कमेंट देखने को मिले इकतीस स्टेट्स, तो यहाँ पे सर देखो इकतीस स्टेट मतलब कि यहाँ पर इकतीस स्टेट्स हैं, साथ ही साथ इसके अंदर यूनियन टेरिटरीज भी हैं, तो मतलब स्टेट्स यूनियन टेरिटरीज दोनों को मिलाकर जो है ये हेल्प प्रोवाइड करवाई जा रही है। ये जो सामान आया है वो इन इंस्टीट्यूशंस के अंदर भेजा गया है। नाउ यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि भारत ने पहली बार सत्रह सालों में पहली बार इस तरीके की हेल्प ली है बहुत सारी कंट्रीज़ के द्वारा। क्या करें, मजबूरन ऐसी ज़रूरत ही पड़ गई थी ना। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया गया है, यूएई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई हैं। बीस metric ton of liquid medical oxygen दिया है, ठीक है, जो कि अभी गुजरात के पोर्ट पर पहुंचा है। उसी तरीके से यूएस ने भी बहुत सारी हम लोगों को हेल्प दी है, यूके ने, सिंगापुर ने, ठीक है, ये सभी लोग यहाँ पर हमारी हेल्प कर रहे हैं। तो उस चीज़ के बारे में बताया गया सत्रह सालों में इंडिया ने ऐसी हेल्प रिसीव करी है। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे। नाउ इस आर्टिकल की तरफ बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ और बताऊंगा, आपको कोई भी क्वेरीज होती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा Instagram link दे रखा है, वहाँ पर जाकर फॉलो करना और अपनी क्वेरीज मुझसे पूछ लेना। नाउ इंस्टाग्राम का लिंक अगर नहीं क्लिक करना चाहते हैं तो जाकर वहाँ पे इंस्टाग्राम पर जाकर टाइप कर लेना Deepak Yadav Education, वहाँ पर आपको मेरी आईडी मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर ज़रूर फॉलो करना। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे बात ये करता है, जो जेईई मेन के एग्जाम्स होने थे वो अब पोस्टपोन कर दिए गए हैं मई सेशन के। तो उसके बारे में हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने ये चीज़ बताई थी कि अब जो है एग्जाम्स को पोस्टपोन कर दिया जा रहा है। क्यों? ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, सब लोगों को मालूम है। आते हैं एक और इम्पॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। गवर्नमेंट ने एक तरीके से आप कह सकते हो अप्रूवल दे दिया है फाइव जी ट्रायल्स के लिए। अब इससे क्या होगा, मतलब हमारी खुद की कंपनीज़ को हमने फाइव जी ट्रायल्स का अप्रूवल दिया है। अब इससे जो चाइनीज़ की बड़ी बड़ी कंपनीज़ होंगी वो पीछे हट जाएंगी, उनको हम लोग साइड में फेंक देंगे। हम लोग अपनी कंट्री के कंपनीज़ के साथ जो है ये फाइव जी के ऊपर काम करने वाले हैं। ये जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है इसने परमिशन दी ट्यूसडे में। इन्होंने बोला जो भी आप टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स, जितने भी टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, आप जाओ, आप जाकर ट्रायल कंडक्ट करो किस चीज़ को लेकर, फाइव जी टेक्नोलॉजी को लेकर, चलो इस पर ट्रायल करो, ठीक है। अब इससे क्या होगा, बहुत सारी चाइनीज़ कंपनीज हैं जैसे कि हुआवी हो गई, ज़ीटी हो गई, ये सब वापस आप कह सकते हो बाहर निकल जाएंगी फाइव जी रेस से, खासकर बात करें इंडिया के अंदर। नाउ ये जो एप्लीकेंट्स हैं इसके अंदर जो टीएसपी यहाँ पर बताया गया है, यानी कि जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जैसे कि एयरटेल हो गया, रिलायंस हो गया, वोडाफोन हो गया, ये सब मिलकर इन्होंने आपस में अब टाइड अप कर लिया है। ये सब मिलकर काम करने वाले हैं इसी चीज़ के ऊपर, फाइव जी टेक्नोलॉजी के ऊपर। रिलायंस जियो की अगर हम बात करें तो ये ये भी ट्रायल्स वगैरह कंडक्ट करने वाला है जल्द ही। और यहाँ पर ये सारी जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स हैं ये जो ट्रायल्स वगैरह कंडक्ट करवाएंगे और ये जो फाइव जी टेक्नोलॉजी है ये अर्बन एरियाज़ में तो आएगी, मतलब शहर वाले एरियाज़ में मिलेगी मिलेगी, साथ ही साथ रूरल और सेमी रूरल एरियाज़ में भी ये फाइव जी टेक्नोलॉजीज़ पहुँचाई जाएंगी।
ओके, और ये जो भी यहाँ पे टेलीकॉम आप कह सकते हो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, इन्होंने आप कह सकते हो कि यहाँ पर टाई अप कर लिया है बहुत सारी टेलीकॉम कंपनी टेलीकॉम कंपनीज के साथ, जैसे कि एरिक्सन, नोकिया, सैमसंग, टेलीकॉस के साथ, इन सभी के साथ जो है टाई अप कर लिया है ताकि 5G technology को जल्द से जल्द बनाया जाए। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ आते हैं पेज नंबर एट पर। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये आर्टिकल है, बताया गया जो छियासी लोग हैं इंडिया से वो ट्रैवल कर रहे थे, लगभग 11 बोट के अंदर 11 नाव में बैठकर जा रहे थे छियासी लोग। कहाँ पर? श्रीलंका में। ठीक है, श्रीलंका के वाटर्स पे इनको पकड़ लिया गया है और बोला यह जा रहा है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का डर देखते हुए ये इंडिया को छोड़ते हुए जा रहे हैं श्रीलंका के अंदर। तो ऐसा यहाँ पे सब कुछ बताया गया है श्रीलंकन नेवी के द्वारा और बोला गया इन्होंने सीधे जाकर इन्फॉर्म कर दिया इंडिया के हाई कमिश्नर को और उन्हें बोला कि आप अरेंजमेंट करो कुछ कि वापस से इन लोगों को लेकर जाया जाए, वापस से इन लोगों को ले जाओ। इस तरह की सिचुएशन देखने को मिल रही है कंट्री के अंदर आज के टाइम पर। आप देख पाओगे कि कोविड से डर कर लोग भागना चालू कर रहे हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये आर्टिकल आपके वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात करी गई है एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में जिनका नाम है जगमोहन। तो यहाँ पर ये आप कह सकते हो उनकी डेथ हो गई है, उसी वजह से ये पर्सन न्यूज़ के अंदर हैं। जगमोहन मल्होत्रा, जन्म हुआ था 1927 में, डेथ हुई अभी 2021 के अंदर। इन्होंने सर्व किया है एज अ ब्यूरोक्रेट, गवर्नर की तरह इन्होंने सर्व किया है। दो बार गवर्नर रह चुके हैं जम्मू एंड कश्मीर के। ठीक है, उसी के साथ अगर हम बात करें तो लेफ्टिनेंट गवर्नर रह चुके हैं ये गोवा के और दिल्ली के। और यहाँ पे आप देख पाओगे इनको बहुत सारे पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जैसे कि पद्मश्री अवार्ड दिया गया था इन्हें 1971 में, उसके बाद पद्म भूषण से सम्मानित किया गया 1977 में, और पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था 2016 में। तो इसके बारे में यहाँ पे बताया गया, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, आपके वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्वेश्चन यहाँ से डेफिनेटली बन सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, देखते हैं और क्या है हमारे इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे एक आर्टिकल कल सबसे ज़्यादा ट्रेंड में था। देखो ये आर्टिकल हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसके बारे में पता ज़रूर होना चाहिए क्योंकि हो सकता है ये कल एडिटोरियल सेक्शन में आपको देखने को मिल जाए। बात करी गई है ट्विटर अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया है। किसका ट्विटर अकाउंट है? वो है कंगना रनौत का। I hope सभी लोगों को मालूम होगा कौन है कंगना रनौत। तो इनका ट्विटर अकाउंट को सस्पेंड किया गया है। क्यों? क्योंकि इन्होंने, देखो ये आप इनका ट्विटर हैंडल अगर देखते तो बहुत जितने भी कंट्री के अंदर सारे मुद्दे चलते हैं सभी मुद्दे के ऊपर ये अपनी टिप्पणियाँ ज़रूर देती हैं। तो उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ऐसा इन्होंने एक कॉन्ट्रोवर्शियल ट्वीट कर दिया था वेस्ट बंगाल के इलेक्शंस को लेकर, ठीक है, सिचुएशन को लेकर जो वेस्ट बंगाल के अंदर देखने को मिली थी, तो उसी की वजह से जो है इनका ट्विटर हैंडल को सस्पेंड किया गया है, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया। ओके, आगे बढ़ते हैं, ये एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इंडिया ने काफ़ी हद तक फोकस किया है, इंडिया ने यहाँ पे फोकस कर रहा है कि इंडिया यहाँ पर लगातार बोल क्या रहा है कि एक ग्लोबल कोऑपरेशन की ज़रूरत है, यानी कि कंट्रीज़ को आपस में मिलकर कोऑपरेट कर कर काम करने की ज़रूरत है ताकि हम लोग कोविड नाइन्टीन को बीट कर पाएँ, इससे लड़ पाएँ। तो आप देख पाओगे इंडिया ने ट्यूसडे में बार बार इस चीज़ के ऊपर फोकस किया कि आज के टाइम पर एक इंटरनेशनल पार्टनरशिप की ज़रूरत है अगर हमें पैंडेमिक से लड़ना है तो। उसी पार्टनरशिप की बात करते करते हमने यूनाइटेड किंगडम के साथ एक कोऑपरेशन पार्टनरशिप कर ली है। एक वर्चुअल समिट हुआ, याद रखना नॉट फिजिकल, ये वर्चुअल समिट है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू बातचीत हुई हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा और साथ ही साथ बोरिस जॉनसन, इन के आपस के बीच में यहाँ पर ये सारी बातें चली और यहाँ पर डिसाइड ये किया गया जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है इसका इन्वेस्टमेंट किया जाएगा यूके के अंदर, ठीक है, और वहाँ पर जाकर थोड़ी बहुत प्रोडक्शन भी देखने को मिल जाएगी और बिजनेस भी हमारा ग्रो होता हुआ नजर आएगा और हम लोग वैक्सीन्स वगैरह को भी मैन्युफैक्चर करेंगे बाहर। ओके, जो ग्लोबल कोऑपरेशन है, ये सॉलिडेरिटी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है अगर हम लोगों को पैंडमिक से लड़ना है तो। मतलब कि आपस में कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी तो जल्दी तरीके से जल्द से जल्द ये लड़ पाएंगी। नाउ आप देख पाओगे जो हमारे पीएम हैं इन्होंने ये चीज़ भी अनाउंस कर दी है कि ये जो दोनों कंट्रीज़ हैं यूके और इंडिया, दोनों मिलकर कॉम्प्रहेंसिव फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की तरफ काम करने वाली हैं, जिससे क्या होगा जो इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में व्यापार है वो 2030 तक डबल हो जाएगा। एक तरीके से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होगा, मतलब जो भी एग्रीमेंट है, जो भी व्यापार होगा वो फ्रीली यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा, जिससे कि व्यापार इनका दुगना हो जाएगा आने वाले टाइम पे। दोनों कंट्री ने इस चीज़ के ऊपर एग्री करा है कि ये लोग आपस में जो डिफेंस टाइज होंगे उसको और ज़्यादा मजबूत करेंगे। इंडो पैसिफिक रीजन के ऊपर फोकस करने वाली हैं दोनों कंट्रीज़ मिलकर, डिफेंस के ऊपर काम करेंगे, हमने डिस्कस कर लिया। इंटरनेशनल सिक्योरिटी को लेकर काम करने वाली हैं, तो इन सब सेक्टर में पार्टनरशिप कर कर ये दोनों कंट्रीज़ आगे काम करेंगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगेन वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है। यहाँ पे बात करी गई है वी कल्याणम जी के द्वारा, वी कल्याणम जी के बारे में। तो ये गांधी जी के पर्सनल सेक्रेटरी थे जिनकी डेथ हो गई है। आप देख पाओगे ये एक लास्ट पर्सनल सेक्रेटरी थे महात्मा गांधी जी के, जिनकी ट्यूसडे में डेथ हुई है। इनकी एज थी 99 और कुछ इनकी आप कह सकते हो 99 एज थी, तो एज से रिलेटेड बीमारियां थी, उसी की वजह से इनकी डेथ हुई है। ये और यहाँ पर साथ ही साथ एक अकेले एक आप कह सकते हो एक लौते सर्वाइविंग मेंबर बचे थे ये, अब यहाँ पर इनका भी निधन हो चुका है। नालिनी कल्याणम इनका नाम है, अब सॉरी इनकी यंग डॉटर हैं, और आप कह सकते हो इन्होंने बताया कि जो आ, ये हैं, जो ये पर्सनल हैं वी कल्याणम, ये गांधी जी के प्रिंसिपल्स के ऊपर अभी तक यहाँ पर जीते हुए आ रहे हैं, उनकी सिंप्लिसिटी को फॉलो करते हुए आ रहे हैं अभी तक, ठीक है। तो उस चीज़ के बारे में यहाँ पर एक चीज़ मेंशन करी गई है, नाम आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है।
आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देख पाओगे कंट्री के अंदर टोटल केसेस कितने हैं उसके बारे में एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दिया गया है। तो लगभग 3.6 लाख न्यू इन्फेक्शन देखने को मिले हैं इन अ सिंगल डे, मतलब जो पिछला एक दिन है 24 घंटे के अंदर तीन लाख साठ हज़ार के आसपास केस देखने को मिले हैं और डेथ जो हुई है वो तीन हज़ार को पूरी तरह से क्रॉस कर चुकी हैं, लमसम साढ़े तीन हज़ार के आसपास डेथ हुई है इन अ सिंगल डे। और ये जो कहानी है ये काफ़ी दिनों से, पिछले एक डेढ़ हफ्ते से लगातार आ ही रही है कि इस तरीके से साढ़े तीन लाख से ज़्यादा केसेस और तीन हज़ार से ज़्यादा डेथ। आते हैं एक और इम्पॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात करी गई है कि जो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर है, पहली बात तो ये ऑक्सीजन कंसंट्रेटर होता क्या है, मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ, Daily Current Affairs के वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था। नाउ ऑक्सीजन कंसंट्रेटर कैसे वर्क करता है हम सीखेंगे इसमें, और किस तरीके से हेल्प मिल सकती है ऑक्सीजन कंसंट्रेटर से। नाउ देखो, बहुत ज़्यादा चर्चा में है ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, क्योंकि आज के टाइम पर इंडिया के अंदर बहुत सारी ऑक्सीजन की कमी देखने को मिली है। बहुत सारी कंट्रीज़ ने हम लोगों को ऑक्सीजन कंसंट्रेटर प्रोवाइड करवाया है। नाउ क्वेश्चन ये है कि ऑक्सीजन कंसंट्रेटर होता क्या है। एक छोटा सा डिवाइस होता है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर कुछ इमेज है, ये एक डिवाइस है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको न्यूज़पेपर में दिखाता हूँ, पीछे ये जो डिवाइस रखा है ये है ऑक्सीजन कंसंट्रेटर। ओके, नाउ अब इसका काम क्या है? इसका काम है कि जो भी ऑक्सीजन है, देखो हमारी जो एयर है, हवा है, इसके अंदर आपको नाइट्रोजन देखने को मिल जाती है 80 परसेंट तक और ऑक्सीजन देखने को मिल जाता है 20 परसेंट तक। अब होता क्या है, अब यहाँ पर हमें नाइट्रोजन को फिल्टर करना पड़ेगा तभी तो हम ऑक्सीजन को निकाल पाएंगे अलग से। तो यहाँ पर यही काम होता है इस ऑक्सीजन कंसंट्रेटर के द्वारा। ये पूरी तरह से कंसंट्रेट करता है ऑक्सीजन के ऊपर और ऑक्सीजन को अलग कर देता है एयर से, और जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है ऑक्सीजन की वो प्योर ऑक्सीजन हम लोग को निकल कर मिल जाती है इस कंसंट्रेटर से। यहाँ पे आप देख पाओगे यहाँ से हवा डाली, हवा के अंदर जैसा मैंने बताया 80 परसेंट नाइट्रोजन, 20 परसेंट ऑक्सीजन है। फिर वो मोटर कंप्रेसर के थ्रू जाएगी, हीट एक्सचेंजर, सर्ज टैंक, और इस तरीके से यह हवा ट्रैवल करेगी यहाँ पर। और फिर उसके बाद यहाँ पर 90 टू 95 परसेंट तक हमें प्योर ऑक्सीजन मिल जाएगा, जिसको हम लोग पेशेंट को दे पाएंगे और उनकी जान बचा पाएंगे। ओके, तो इस तरीके से वर्क करता है। Now second most important question ये उठता है, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की ज़रूरत कब पड़ती है? देखो आपको करना क्या है, आपने ऑक्सीजन लेवल्स को हमेशा चेक करते रहना है, जिसको भी कोविड होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे ऑक्सीमीटर आपको परचेस करना है। ऑक्सीमीटर आता है कोई यहाँ पर डेढ़ हज़ार के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा, मिल जाता है सबसे कम अमाउंट में। और इससे क्या होगा, आप लोग अपना ऑक्सीजन लेवल चेक करते रहोगे। अगर 94 परसेंट से ऑक्सीजन लेवल कम है तो आपको ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की ज़रूरत है। लगातार आपका 94 परसेंट से कम आ रहा है लगातार काफ़ी दिनों से, तो आपको डेफिनेटली ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की ज़रूरत पड़ सकती है, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। ओके, पूरा प्रोसेस समझ लिया कैसे कैसे यहाँ पर वर्क करता है, क्या यहाँ पर काम है। आगे बढ़ते हैं।
पेज नंबर 11 के ऊपर आएंगे, यहाँ पर आप देख पाओगे पूरा एडवर्टीजमेंट भरा हुआ पेज है, हमारे लिए किसी काम का है नहीं, और उसके साथ नेक्स्ट पेज भी किसी काम का नहीं है। आते हैं पेज नंबर 13 के ऊपर, that is world section. देखेंगे दुनियादारी के अंदर क्या चल रहा है। कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं यहाँ पर आप देख पाओगे जो यूएस की एफडीए है, एफडीए मतलब फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, इन्होंने बोल दिया है कि अब जो फाइजर बायोएनटेक वैक्सीन होने वाली है, जो ये आप कह सकते हो एमआरएनए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है, इसको दिया जाएगा छोटे बच्चों को। और इन्होंने यहाँ पर पूरी तरह से इस चीज़ को अप्रूव कर दिया है। 12 साल से 15 साल तक के जो भी एडोलेसेंट्स हैं उन सबको ये प्रोवाइड करवाया जाएगा। नेक्स्ट वीक से ये लोग इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम को भी स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये बोला जा रहा है नेक्स्ट वीक से ये सब चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी। लगभग 131 यानी 131 मिलियन शॉट से भी ज़्यादा फाइजर वैक्सीन यूज़ कर चुका है यूएस। और अब आज के टाइम पर हम देखें तो इस चीज़ को भी एक्सटेंड कर देगा। अब यहाँ पर 12 से 15 साल के बच्चों को भी यहाँ पर ये वैक्सीन प्रोवाइड करवाई जाएगी ताकि जो है उनकी पढ़ाई वगैरह बर्बाद ना हो। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो पिक्चर है इसके अंदर एक 9 साल की लड़की है जिसको वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया जा रहा है यूएस के अंदर। ओके, तो यूएस यहाँ तक अपना स्टेप ले चुका है, आने वाले टाइम पे देखेंगे और क्या स्टेप लेगा। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे जी सेवन के बारे में बात हो रही है। जो जी सेवन आप कह सकते हो मेनली टॉप कंट्रीज़ हैं, इन्होंने यहाँ पर अभी आपस में इनके बातचीत हुई है और बातचीत होने के बाद इन्होंने डिसाइड ये किया कि चाइना को किस तरीके से ये लोग टैकल करेंगे, चाइना को किस तरीके से ये लोग लेकर चलेंगे। यहाँ पे आप देख पाओगे जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, नहीं नहीं एक क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन क्या है कि सर आप लोगों को बताना है जी सेवन के अंदर जो सेवन कंट्रीज़ हैं वो कौन कौन सी हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताओ। ओके, नाउ यहाँ पे आप लोग देख पाओगे जो प्रेसिडेंट जो बाइडन है इन्होंने एक तरीके से डीपर अलायंस के ऊपर आप कह सकते हो बातचीत करी। इन्होंने बोला कि जो ये कंट्रीज़ हैं जी सेवन सात कंट्रीज़ हैं, आ, इनके बीच में बातचीत करी गई। इंडिया को इसके अंदर इन्वाइट किया गया था as a guest country, South Korea को इन्वाइट किया गया, ऑस्ट्रेलिया को इन्वाइट किया गया ताकि ये लोग बातचीत करें। लगभग तीन दिन तक बात हुई। इसमें इन्होंने डिस्कस किया कि नॉर्थ कोरिया के अंदर जो न्यूक्लियर प्रोग्राम चल रहा है, ईरान के अंदर जो न्यूक्लियर प्रोग्राम चल रहा है, उस न्यूक्लियर प्रोग्राम को किस तरीके से डी न्यूक्लियराइज किया जा सके, उस प्रोग्राम को किस तरीके से रोका जाए। उसके साथ साथ इन्होंने फोकस किया चाइना के ऊपर। आज के टाइम पर आप देख पाओगे चाइना का मिलिट्री का या फिर इकॉनमी का काफ़ी बड़ा क्लाउड हो चुका है। चाइना काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है, अकेली कंट्री है जो कि लगातार ग्रो करती हुई नज़र आ रही है। तो इस चाइना को हम लोग कैसे टैकल कर सकते हैं उसके बारे में बातचीत करी गई। यूएस सेक्रेटरी जो आप कह सकते हो एंटोनी ब्लिंकन है, इनके द्वारा बोला गया ऐसा मकसद नहीं हमें हम चाइना को गिराना चाहते हैं, लेकिन जो चाइना की हरकतें हैं उस चीज़ पे हम लोग फोकस करना चाहते हैं। और यहाँ पर चाइना को टैकल करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें थी। तो जो सर क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे नेक्स्ट आर्टिकल है, ये भी अगेन बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाता है हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करी गई है देखो यूएस के जो ट्रूप्स हैं जिनको आप कह सकते हो निकाला जा रहा है, मतलब यूएस के जो भी जवान हैं अफगानिस्तान के अंदर जिनको 2001 में भेजा गया था, वो अभी तक अफगानिस्तान के अंदर फंसे हुए थे। नाउ उनको यूएस जो है अमेरिका वापस से बाहर निकाल रहा है। बात क्या करी जा रही है, जैसे जैसे ये लोग बाहर निकाल रहे हैं वापस से फाइटिंग होती हुई नजर आ रही है अफगानिस्तान के अंदर। देखो इन ट्रूप्स की वजह से ना शांति बनी हुई थी अफगानिस्तान के अंदर। क्या है अफगानिस्तान के अंदर एक सिचुएशन क्रिएट हो रही है, एक तरफ है अफगानिस्तान गवर्नमेंट, अफगानिस्तान सरकार, दूसरी तरफ है तालिबान, ठीक है, एक मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। तो इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट देखने को मिल जाता है। यूएस के जो ट्रूप्स हैं ये यहाँ पर बीच में आ जाते हैं, जिससे कि ये जो आपस में विवाद हो जाएगा इन दोनों के, उस विवाद को रोक सकते हैं, ठीक है। रोक रहे थे अभी तक अगर हम बात करें। नाउ यूएस के जो मिलिट्री है उनको वापस से विड्रॉ किया जा रहा है, वहाँ से निकाला जा रहा है अफगानिस्तान से, तो वापस से लड़ाइयाँ होती हुई नजर आ रही है हम लोग को अफगानिस्तान और तालिबान के बीच में। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। बात करी गई है इजिप्ट जो है खरीद रहा है 30 रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट, किससे? फ्रांस से, एक तरीके से खरीद चुका है। तो इजिप्ट की मिलिट्री ने पूरी तरह से इसको कंफर्म कर दिया है कि ये लोग 30 रफाल जेट्स को खरीदने वाले हैं फ्रांस की जो डसॉल्ट कंपनी है उससे। नाउ आप देख पाओगे इजिप्ट जो है इसी के साथ दुनिया का तीसरा बिगेस्ट आर्म इंपोर्टर बन चुका है। जैसे कि सऊदी अरेबिया टॉप पर है, इंडिया भी बहुत कुछ इंपोर्ट करता है। अब यहाँ पर इजिप्ट भी थर्ड लार्ज बिगेस्ट इंपोर्टर बन चुका है आर्म्स का, ऐसा यहाँ पे सिपरी की रिपोर्ट बताती है। सिपरी की फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute. बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर रहती है तो उसकी फुल फॉर्म याद रखना। सिपरी की रिपोर्ट ने ये सब चीज़ें बताई हैं। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 14 की तरफ आते हैं, दैट इज बिजनेस सेक्शन. देखेंगे इकॉनमी से रिलेटेड आर्टिकल को। एक ही आर्टिकल यहाँ पे ज़बरदस्त आप लोगों को देखने को मिलेगा। बात करी गई है देखो जो भी आज के टाइम पर कोविड नाइन्टीन है, इसकी वजह से जो भी सिचुएशन क्रिएट हो रही है उसकी वजह से हम लोग देख पाओगे आज के टाइम पर कोविड नाइन्टीन का एक सेकेंड वेव आया है, ठीक है। सेकेंड वेव काफ़ी खतरनाक रहा, साढ़े तीन लाख से ज़्यादा केसेस नज़र आ रहे हैं। अब इससे क्या हो रहा है, जो इंडिया की ग्रोथ है वो हम लोग को थोड़ी सी कम होती हुई नज़र आ रही है। हम लोग देख सकते हैं कि जो इंडिया की ग्रोथ है वो हो सकती है कम आने वाले टाइम पर, और बहुत सारी रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि इंडिया की ग्रोथ आने वाले टाइम पे काफ़ी बेहतर होगी, इंडिया की इकॉनमी बहुत तेज़ी से ग्रो करेगी। लेकिन इस सेकेंड वेव ने उन सब चीज़ों के ऊपर पानी फेर रखा है थोड़े टाइम से। अब यहाँ पर हम लोग को देखना आगे यह है कि वाकई में इकॉनमी किस तरीके से हमारी ग्रो होती है। ओके, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने एडिटोरियल की तरफ, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नाउ आते हैं page number six, that is editorial section. यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे इलेक्शन के बाद बहुत सारे आर्टिकल्स इलेक्शन से रिलेटेड आ रहे हैं। <coughs> <coughs> सॉरी, यहाँ पर आप देख पाओगे इलेक्शन से रिलेटेड ये आर्टिकल है पूरी तरह से, ठीक है। और यहाँ पर अगेन आप देख पाओगे इलेक्शन से रिलेटेड आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट पेज जो आप देख पाओगे ये पोस्ट पोल सर्वे है, यानी कि इलेक्शन के बाद का पूरा का पूरा पेज दे रखा है। यहाँ पे इलेक्शंस के बारे में टोटल चीज़ें बता रखी हैं जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं है, तो आप इसको ईजिली छोड़ सकते हो। आते हैं अब इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स की तरफ। दो एडिटोरियल हैं जिनमें दम है और वो आज का देख पाओगे पहला आर्टिकल है ये वाला, जिसके अंदर बताया गया है कोविड नाइन्टीन की वजह से कितना बुरा इफेक्ट पड़ा है इंडिया की फॉरेन पॉलिसीज़ के ऊपर, या फिर इंडिया किस तरीके से झुक चुका है बहुत सारी कंट्रीज़ पर। अगर हम बात करें तो उसके बारे में बातचीत करी गई है, खासकर चाइना का काफ़ी ज़्यादा इसमें इन्वॉल्वमेंट रखा गया है ऑथर के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हम बात करेंगे issue of lives versus livelihoods, यानी कि जो भी लोग हैं आज के टाइम पर माइग्रेंट वर्कर्स हैं, वो वापस से छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं जगह, उन्हें लग रहा है कि लॉकडाउन लग सकता है, लॉकडाउन की सिचुएशन पूरी तरह से क्रिएट हो रही है, कंप्लीट लॉकडाउन की सिचुएशन क्रिएट हो रही है, तो वो लोग छोड़कर भाग रहे हैं। तो इससे क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो आर्टिकल है सेकेंड वेव ऑफ कोविड नाइन्टीन आपको देखने को मिलेगा कंट्री के अंदर। जैसा मैं बार बार कह रहा हूँ, सेकेंड वेव काफ़ी खतरनाक साबित हो चुकी है, बहुत सारे लोगों की जान जा चुकी है, डेली बेसिस पे बहुत सारे केसेस नज़र आ रहे हैं। नाउ अब इसी सेकेंड वेव के बीच में हुआ क्या है, इंडिया में पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत ने सत्रह साल में कंट्रीज से मदद ली हो। तो बहुत सारी कंट्रीज़ जो आज के टाइम पर आप देख पाओगे हमारी मदद कर रही हैं। लगभग चालीस नेशंस हैं जो कि हम लोगों को हेल्प प्रोवाइड करवा रहे हैं मेडिकल इक्विपमेंट्स के रूप में, ऑक्सीजन कंसनट्रेटर्स, ऑक्सीजन सिलेंडर्स के रूप में, वेंटिलेटर्स के रूप में। तो ये जो सारी हेल्प है ये सत्रह साल में ऐसा हुआ है कि हम लोग हेल्प ले रहे हैं इन सारी कंट्रीज़ की। नाउ आप देख पाओगे न्यू दिल्ली क्लेम ये करता है कि इन सब सेकेंड वेव की वजह से, जो कोविड नाइन्टीन है इसके सेकेंड वेव की वजह से जो हमारी कंट्री की प्राइमेसी थी, यानी जो हमारी कंट्री की सुप्रीमेसी थी, जो टॉप पर चलती थी, हमारी कंट्री लीड करती थी, वो कहीं ना कहीं डेंट लगाया उस चीज़ के ऊपर इस सेकेंड वेव की वजह से। क्यों? क्योंकि हमें बहुत सारी कंट्रीज़ की आज के टाइम पर ज़रूरत पड़ चुकी है, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख पाओगे जो इंडियन फॉरेन पॉलिसी है वो भी कहीं ना कहीं उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है। कोविड टू पॉइंट ज़ीरो जो है इसने काफ़ी तेज़ी से, अगर हम बात करें जो इंडिया का एक लीडिंग आप कह सकते हो लीड की तरह वर्क कर रहा था इंडिया, उसको डिमाइज़ किया है, उसको एक तरीके से नुकसान पहुंचाया है। और आज के टाइम पर जो जियोपॉलिटिकल है कंट्री का वो पूरी तरह से डिक्लाइन हुआ है। अगर हम बात करें इनके नेबरहुड से खुद से ही बहुत सारी कंट्री की तरह हमारा झुकाव हम लोग को देखने को मिल गया है। इंडिया का आप कह सकते हो जो पहले की लीडरशिप चलती थी, इंडिया जो है सुप्रीम की तरह वर्क करता था, एक सुप्रीम कंट्री की तरह, ठीक है, तो वो आज के टाइम पर कहीं ना कहीं उस चीज़ के ऊपर इफेक्ट बहुत बुरा पड़ा है। जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की बात करें, चाहे हिस्टोरिकल टाइज की बात करें, चाहे मटेरियल एड की बात करें, तो इंडिया टॉप पर काम कर रहा था। नाउ कोविड की वजह से ये सारी चीज़ें देखने को मिली, सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिली। जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है वो भी काफ़ी हद तक कम हुआ है। और अगर हम बात करें तो हम बहुत सारी कंट्रीज़ की हेल्प कर रहे थे कोविड नाइन्टीन को लेकर, बहुत सारी कंट्रीज़ को हमने वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया है। तो आज के टाइम पर हम लोगों को ही जो है ये प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल रही हैं, ऐसी हम लोग प्रॉब्लम्स देख पा रहे हैं अपने खुद के साथ। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया एक इंपॉर्टेंट रीजन बन जाता था अगर हम बात करें, लेकिन कोविड की वजह से बहुत सारे आप कह सकते हो चीज़ें श्रिंक हुई हैं, पेंडेमिक की वजह से बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर गिरती हुई नज़र आई हैं। 2015 की बात है, जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, या जो कि आप कह सकते हो पहले फॉरेन सेक्रेटरी हुआ करते थे, इन्होंने बोला <coughs> सॉरी इन्होंने बोला जो इंडिया है वो एक लीडिंग पावर होने वाला है आने वाले टाइम पे, लेकिन इस कोविड नाइन्टीन ने इंडिया की जो ग्रेट पावर है, जो लीडरशिप है, वो कहीं ना कहीं खो दी है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे क्वाड के बारे में चर्चा करी गई। इस पेंडेमिक की वजह से इंडिया के ऊपर काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा है। इंडिया की जो एबिलिटी है कि इंडिया इंडो पैसिफिक के ऊपर आप कह सकते हो कॉन्ट्रीब्यूट करे, ठीक है, चाइना को पूरी तरह से टैकल करे। हम लोग अभी हाल ही में चाइना को काफ़ी अच्छी तरीके से टैकल कर रहे थे जब कोविड इतनी बुरी तरीके से नहीं फैला था। हम लोगों ने बहुत सारे स्टेप्स उठाए, जैसे कि आत्मनिर्भर भारत स्टेप उठाया और भी बहुत सारे स्टेप्स उठाए जिसमें हमने अपनी कंट्री को ग्रो करने की कोशिश करी। हम अपनी कंट्री के अंदर मैन्युफैक्चर करने की कोशिश करी है, एक्सपोर्टिंग बढ़ाने की कोशिश करी है, चाइना को पीछे हटाने की कोशिश करी है। लेकिन उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो इस सेकेंड वेव की वजह से ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं मिट्टी में मिलती हुई नज़र आई हैं। हम लोगों ने जो है जितनी भी हेल्प करी है, हम लोग वापस से चाइना की तरफ हम लोग का झुकाव देखने को मिला है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे उसी चीज़ के बारे में मेंशन किया गया कि जो न्यू दिल्ली की जो एबिलिटी है, वो जो ग्रोथ है, वो सब कहीं ना कहीं कम हुई है। एबिलिटी जो उसकी क्षमता थी इंडो पैसिफिक को देने की, वो कहीं ना कहीं कम हुई है। बहुत सारी चीज़ें में अगर हम बात करें, और उसी के साथ जो इकोनॉमिक डिस्ट्रेस है या फिर जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रहा था हमारी कंट्री के अंदर, हमारी इंडस्ट्री का प्रोडक्शन हो रहा था, ठीक है, ये सब चीज़ें के ऊपर कहीं ना कहीं बुरा प्रभाव पड़ा है। और साथ ही साथ बेरोज़गारी बढ़ी है कंट्री के अंदर, जिसकी वजह से कंट्री की और ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन हो चुकी है। एक तरीके से ऐसा दौर आएगा हम लोगों ने बिल्कुल भी नहीं सोचा था। नाउ इंडिया चाइना के बारे में बात करी गई है तो देखो एक इम्पैक्ट ये है कि इंडिया आज के टाइम पर कंसिलेटरी हो चुका है टुवर्ड्स चाइना, मतलब इंडिया को मेल मिलाप करना पड़ रहा है चाइना से ताकि हम लोग जो है आगे आने वाले टाइम पे ग्रो कर सकें। <coughs> सॉरी गाइस, पता नहीं क्या हो रहा है। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे जो न्यू दिल्ली है आज के टाइम पर एक तरीके से इसका झुकाव काफ़ी हो चुका है कोविड नाइन्टीन को लेकर चाइना की तरफ, क्योंकि चाइना एक स्ट्रॉन्गर कंट्री आज के टाइम पर मानी जा रही है। तो इन चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर बताया गया कि ऐसी हालत हो चुकी है कोविड नाइन्टीन सेकेंड वेव से। और इनफैक्ट हम लोग अगर बात करें तो चाइना के प्रति नहीं बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जिसकी तरफ हम लोग को अपना मेल मिलाप बढ़ाना पड़ रहा है इन चीज़ों की वजह से। जैसे हमने अभी एक आर्टिकल देखा था यूके के साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि पार्टनरशिप करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, इंटरनेशनल पार्टनरशिप की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो ऑथर के द्वारा भी यहाँ पर चीज़ों को न्यूट्रलाइज करके बोला गया है कि देखो एक तरफ हम लोग झुकाव हम लोग का ज़्यादा देखने को मिल रहा है, हमारी जो ग्रोथ है वो कम हो रही है, सिंपल सी बात है, हमारी ग्रोथ कम हो रही है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो ये जो एक तरीके से जो ग्रोथ है, पार्टनरशिप है, ये करनी भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये पार्टनरशिप करना भी काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो ये चीज़ लेकर चलनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ हमारी ग्रोथ कम ना हो, हमें उसके ऊपर भी काम करना पड़ेगा। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे एक आर्टिकल ये बात करता है issue of lives versus livelihoods. जो सिचुएशन है आज के टाइम पर इंडिया माइग्रेंट्स ने, यानी भारत के जो भी माइग्रेंट वर्कर्स हैं जिन्होंने ये सारी प्रॉब्लम्स फेस करी थी, वो आप देख पाओगे बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस दोबारा कर सकते हैं, ऐसी कुछ सिचुएशन क्रिएट हो रही है। अभी यहाँ पर आप देख पाओगे अप्रैल 2021 के अंदर थोड़े बहुत छोटे मोटे लॉकडाउन्स लग रहे हैं बहुत सारे स्टेट्स के अंदर, बहुत सारे स्टेट्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो स्ट्रिक्टली लॉकडाउन लगा रखा है। तो यहाँ पर बात ये करी जा रही है कि हो सकता है कि लॉकडाउन कंप्लीट लग जाए, लेकिन आप देख पाओगे इससे बहुत बुरा प्रभाव पड़ने वाला है जो गरीब लोग हैं उनके ऊपर। क्या करेंगे वो लोग? जो साल 2020 में लॉकडाउन लगा था आप देख पाओगे उससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई, जॉब चली गई लोगों की, ठीक है, आप कह सकते हो लोगों के पास खाने को नहीं था, बहुत सारी लोग रात भर, बहुत सारी रात ऐसी हैं जो लोग भूखे सोए हैं। नाउ ये सारी सिचुएशन दोबारा से आ सकती है। अब जब ये दोबारा से आएगी ना सिचुएशन, ये और ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। जैसे कोविड पैंडमिक था पिछले साल, इतना ज़्यादा खतरनाक नहीं था, इतने लोगों की जान नहीं ले रहा था, लेकिन अब जो सेकेंड वेव है वो काफ़ी खतरनाक हो चुका है, काफ़ी लोगों की जान ले रहा है। हालांकि ऐसा नहीं है कि लोग सही नहीं हो रहे हैं, लोग बहुत अच्छी तरीके से सही हो रहे हैं, पंद्रह दिन में बिल्कुल चुरुस्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर है क्या कि आपको हमेशा पॉजिटिविटी की तरफ आगे बढ़ना है, पॉजिटिव रहो। देखो पॉजिटिविटी फैलाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आज के टाइम पर। और ऐसी बात नहीं है, जैसे कि देखो खुद यहाँ पर मेरे बहुत सारे रिलेटिव्स हैं जिनको कोविड हुआ, वो सब पंद्रह दिन तक घर के अंदर रहे। पंद्रह दिन में उन्होंने जो बेसिक टैबलेट्स हैं, पैरासीटामोल है, ऑक्सीमीटर वगैरह उन्होंने यूज़ किया, अच्छे से जो है मेडिकेशन किया, अच्छे से डाइट ली उन्होंने, ठीक है, और उसके बाद वो रिकवर हो गए पंद्रह दिन के अंदर अंदर, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि लोग रिकवर नहीं हो रहे, मर वही रहे हैं जिनको ऑलरेडी बहुत सारी बीमारियां भी हैं, ठीक है, या फिर डर के मारे, दहशत के मारे जो है लोगों की जान जा रही है। तो यहाँ पर क्या है, आप पॉजिटिविटी फैलाओ, जितने लोगों की मदद कर सकते हो करो। यहाँ पर यही जो है आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है ना। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे बात ये करी गई है <coughs> कि इस टाइप का जो लॉकडाउन है अगर दोबारा लग जाएगा तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगी, गरीबी और दुगनी तिगनी दर पर जो है बढ़ती हुई नज़र आ जाएगी। आज के टाइम पर केसेस वगैरह के बारे में बातचीत करी गई है तो आप देख पाओगे महाराष्ट्र वगैरह टॉप पर है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल जाती है। बहुत सारे लोग इस समय छोड़कर जा रहे हैं अपने घर पर वापस। अब यहाँ पर क्या है, सरकार भी कुछ ना कुछ हेल्प प्रोवाइड करवा सकती है, जैसे कि पहले प्रोवाइड करवाया था जो है राशन जो है काफ़ी हद तक फ्री प्रोवाइड करवाया था, उसी तरीके से यहाँ पर अभी भी ऐसा यहाँ पे स्टेप उठाया गया है कि राशन वगैरह काफ़ी हद तक सारी चीज़ें हैं जो कि फैमिलीज़ को प्रोवाइड करवाई जाएंगी फ्री, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक कंसर्न वाली बात ये हो जाती है इस कोविड को लेकर कि अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगी, ठीक है। हम लोग को यहाँ पर काम करना है इन चीज़ों के ऊपर, ऐसा नहीं है कि देखो हम लोग, आप और मैं, हम लोग के खुद के हाथ में हम इस कोविड को रोक सकते हैं, ठीक है। बहुत सारी लापरवाही हम लोग देख रहे हैं, लगातार हम लोग बहुत सारी लापरवाही देख रहे हैं, जिसकी वजह से भी कोविड फैलता हुआ नजर आएगा। अब जब ज़रूरत आपको मेन इंपॉर्टेंट ज़रूरत नहीं है, ठीक है, बिल्कुल एकदम अर्जेंट ज़रूरत नहीं पड़ जाई तब तक आप बाहर निकल ही क्यों रहे हो, ठीक है। निकल रहे हो, अगर एक अर्जेंट ज़रूरत भी पड़ गई तो भी आप अपना सैनिटाइजर्स, मास्क वगैरह लेकर निकलो। अगर हम देखें तो अभी बीच में ना बहुत ज़्यादा जो है लापरवाही हुई, होली खेली गई, बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से होली खेली गई, ठीक है। उसकी बाद जो होली के बाद ये आप कह सकते हो कोविड है, ये आसमान को छूता हुआ नज़र आया, इसका जो ग्राफ है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता हुआ नज़र आया। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये कहीं तक, कहीं काफ़ी हद तक हम लोग के हाथ में भी है, हम लोग जो है इन चीज़ों के ऊपर काम कर सकते हैं। इसराइल को देखो, इसराइल के अंदर टोटल वैक्सीनेशन दे चुके हैं, हम लोग को अपनी कंट्री के अंदर वैक्सीनेशन का और ज़्यादा रैंप अप करना पड़ेगा और ज़्यादा स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। स्कूल्स हो गए, हॉस्पिटल्स हो गए, अभी जब स्कूल्स बंद है तो स्कूल्स के अंदर वैक्सीनेशन देना चालू करवा दो, ठीक है। वैक्सीनेशन की प्रोडक्शन आपको वैक्सीन की काफ़ी तेज़ी से बढ़ानी पड़ेगी। बहुत सारे आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा लार्ज नंबर्स ऑफ पीपल को डेली बेसिस पर आपको वैक्सीनेशन देना पड़ेगा, जैसे कि आप कंट्री को जल्द से जल्द कोविड फ्री बना सको। जैसे इसराइल हो चुका है, बहुत सारी कंट्रीज़ हो चुकी हैं। इसराइल ने तो खैर मास्क लगाना को भी मना कर दिया कि अब मास्क आप नहीं लगा सकते, मतलब कि मास्क लगाओ ना लगाओ कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। कि तो इस तरह की सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। नाउ इसी के साथ हम लोग को इन चीज़ों के ऊपर काम करना पड़ेगा और जो है हम लोग को भी काम करना पड़ेगा और आपको भी अपनी तरफ पॉजिटिविटी फैलानी पड़ेगी इस पेंडेमिक से अगर हमें लड़ना है तो। तो गाइस इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने इस न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। I hope आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.